हलो कूट्स, आज हम पढ़ेंगे आफ्टर बिफोर और बिट्वीन का कॉंसप्ट हम सिखेंगे आफ्टर बिफोर और बिट्वीन के बारे में बिद नंबर्स तो फर्स्ट वी विल रीड़ अबाउट बिफोर नंबर्स Before number means previous number Before number means होता है previous number Before number हमेशा बाद में आने वाले number का smaller होता है बाद में आने वाले number से छोटा होता है Like 3, 4, 5 अब देखे 3 के आगे क्या है? Dash है तो आपको बताना है 3 के आगे first number कौन सा होगा 3 के आगे? इसके लिए आपको counting अच्छे से learn होनी चाहिए तो आप बता पाएंगे जल्दी से 3 से previous number होता है आप counting भी कर सकते हैं 1, 2, 3 तो 3 से previous हमारा हुआ 2 number Next 8, 9, 10 What comes before it? 8 से पहले कौन सा number आया? 7 Yes, आप दोबारा count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो 8 से पहले कौन सा number आया? 7 लेकिन आपको ऐसे counting करना बहुत मुश्किल होगा इसलिए आपको counting अच्छे से learn होनी चाहिए Next, what comes before 12? 12 से पहले कौन सा number आता है? 11 Yes और हाँ याद रखें Before number हमेशा left side लिखा जाता है Next After number After means next number जो next number आता है उसे कहते हैं after number Like 5, 6, 7 आगे टैश है What comes after 7? 7 के आगे क्या आता है? 8 Next 8, 9, 10 What comes after 10? 10 के आफ्टर क्या आता है बाद में? 11 14 15 16 What comes after 16? 17 और after number कहा लिखे जाते हैं हमेशा right side में और after number previous number से बड़ा होता है Next Between numbers Between means middle of two numbers Means दो numbers के बीच वाले number को between number कहते हैं Example What comes between 9 and 11? 9 और 11 के बीच में कौन सा number आता है? 10 10 नमबर 9 नमबर के आफ्टर होता है और 11 नमबर से बड़ा होता है Next What comes between 14 and 16? 14 और 16 के बीच में 15 Next What comes between 90 and 21? 19 और 21 के बीच में कौन सा number आता है? 20 Yes So kids, I hope आपको आपको आफ्टर, बिफोर और बिट्वीन का कॉनसेप्ट अच्छे से समझ आ गया होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राब करना बिलकुल ना भूले मैं जल्दी आपके लिए एक नए वीडियो के साथ फिर होंगी Till then, Bye